पच्चीस मई शनिवार को गोधुली बेला में दुर्ग शहर के हिर्दैस्थल स्टेशन डोड में स्थित गार्नेट इन होटल पर अंतरराश्टी शायर कवी साहितिकार डॉक्टर रौनक जमाल के सतरवे जन्मदिन के उपलक्ष पर उनकी पांच किताबों का विमोचन करने पाल सुल्तान अक्तर सोलापूर मुहम्मद शाहिद आंद्रप्रदेश कयूम असर जलगाउं वकीर नजीब नागपूर रियास कामिल नागपूर ख्वाजा गुलाम उस्तदैन ख्वानी नागपूर मुस्ताक बेबाक नागपूर विशेसरुप से शामिल रहेंगे आगामिश शनिवार 25 मई को गोधुली बेला में दुर्ग शहर के हिर्दैस थल स्टेशन रोड इस्थित गौर्नेट इन होटल पर अंदररास्टी शायर कवी साहितिकार डॉक्टर रौनक जमाल का सत्तरवा जन्मदीन हर्श अरुडलास के साथ मनाया जाएगा जन्मदीन के खास मोके पर उनकी कितावों का विमोचन भी किया जाएगा विमोचन कर रेच 36 गड़ी नहीं बलकि पूरे भारत देश की साहित प्रेमी अपनी उपस्तिती दर्स कराएंगे उलाम उजदतेन खवानी नाकपूर मुश्ताग बेबाक नाकपूर इत्याधी आदी लोग शामिल रहेंगे बता दें यू तो धान का कटोरा कहलाने वाला सिर्फ धान ही नहीं उगलता बलकि 36 गड़ की धरातल पर कराकारों और साहितिकारों को मंच भी प्रदान करता है इनी साहितिकारों में से एक वरिष्ट साहितिकार है रौनक जमाल जिनकी इंकावन वर्षों का साहितिक जीवन काफी यादगार रहा है जातिवा से उपर उठकर 36 गड़ ही नहीं बलकि पूरे रास्त्र में दुर्ग शहर का नाम उन्होंने रौशन किया है डौक्टर रौनक चमाल की साहित लिखते छपते इंकावन वर्ष हो चुके हैं सन दोहज से उचा उठाकर पूरे विश्व में 36 गड़ की कलाएवं साहित जगत की पहचान बनाकर आने वाले यूवा साहितिकारों के मन मस्तिस्क में सकारात्मक विचारों का बीजवो कर अपने जीवन को सदा सदा के लिए प्रेनात्मक बनाकर अविस्मर ने कारे कर रहे हैं अम्र लास के साथ मनाए जाएगा हम डॉक्टर रौनक जमाल की दिरगायों होने की और उजोल हविश्य की काम ना दिल से करते हैं